नवजात शिशुओं में पीलिया अक्सर चेहरे से शुरू होता है और फिर धीरे धीरे नीचे छाती, पेट, हाथ और पैरों तक पहुँचता है। पीलिया के प्रसार को दिए गए चित्र से समझा जा सकता है। प्राकृतिक रोशनी में उंगली से नवजात शिशु की नाक या माथे को दबाकर त्वचा के पीले रंग को देख पीलिया जांचते हैं। शिशु में सीरम बिलीरुबिन के स्तरों की जाँच से या फिर ट्रांसक्यूटेनियस बिलीरुबिनोमीटर का इस्तेमाल करके पीलिया का पता लगाते हैं। नवजात शिशुओं में पीलिया के कुछ सामान्य कारण हैं। पहला, एबीओ विसंगत यानी इनकम्पैटिबिलिटी। इसमें मां के प्रतिपिंड यानी एंटीबॉडीज अपरा यानी प्लेसेंटा से भ्रूण के रक्त प्रवाह में पहुँच जाते हैं, जिससे बच्चे की रक्त कोशिकाएँ टूटने लगती हैं। दूसरा, समय से पूर्व जन्म। तीसरा, अवटु अल्पक्रियता यानी हाइपोथायराइडिज्म। चौथा, पित्त मार्ग यानी बाइल डक्ट में रुकावट। पांचवा, खून का थक्का जमने के विकार यानी क्लॉटिंग डिसऑर्डर। छठा, रक्त में संक्रमण यानी सेप्सिस। कार्निक्टेरस एक ऐसी अवस्था है जिसमें मस्तिष्क के अंदर सामान्य से अधिक विसंगयुग्मित यानी कॉन्जुगेटेड बिलीरुबिन बनने लगता है, जिससे मस्तिष्क की कोशिकाएँ पीली पड़ने लगती हैं और आखिर में गलना शुरू कर देती हैं। मस्तिष्क का अधिक नुकसान होने से बचने के लिए कार्निक्टेरस का इलाज जल्द से जल्द शुरू करना चाहिए। नवजात शिशुओं में पीलिया का इलाज इन तरीकों से किया जा सकता है। पहला, प्रकाश चिकित्सा यानी phototherapy. इसमें नवजात शिशु की त्वचा को नीली या सफ़ेद चमकीली रोशनी दी जाती है, जिससे शरीर का बिलीरुबिन टूटने या नष्ट होने लगता है और फोटो ऑक्सीडेशन नाम की प्रक्रिया द्वारा मल त्याग से बाहर निकल जाता है। घरेलू प्रकाश चिकित्सा यानी phototherapy उपचार में रोशनी देने वाले पैड, गद्दे या लैंप का इस्तेमाल होता है। इस सूची में जानकारी दी गई है कि नवजात शिशुओं में बिलीरुबिन के स्तर और प्रत्येक के लिए कितने घंटों की प्रकाश चिकित्सा की आवश्यकता होती है। दूसरा, exchange transfusion, जिसका इस्तेमाल पीलिया की बहुत जटिल स्थिति में होता है। इसमें नवजात शिशु के रक्त से सीरम बिलीरुबिन और प्रतिपिंड को हटाकर किसी डोनर का नया खून चढ़ाया जाता है। इस प्रक्रिया में नाभि रज्जु को एक विशेष वॉल्व से निकालने के बाद अक्सर नाभि की नस यानी एम्बिलिकल वेन में कैथेटर यानी नली को डाला जाता है और फिर इस नाभि की नली यानी एम्बिलिकल कैथेटर को डोनर के रक्त से जोड़ देते हैं। exchange transfusion में 45 से एक घंटे तक का समय लगता है, जिसमें नवजात के 20 मिलीलीटर रक्त को डोनर के 20 मिलीलीटर रक्त से बदल दिया जाता है।
हल्के पीलिया के इलाज में शरीर से अधिक बिलीरुबिन बाहर निकालने के लिए ज़रूरी है कि मल त्याग ज़्यादा हो। इसके लिए स्तनपान अधिक करवाएँ, साथ ही बच्चे को सूरज की सीधी रोशनी में खिड़की के पास लिटाएँ।